दोस्तों, आज के इस वीडियो में पासपोर्ट और visa में क्या अंतर है वो बताने वाला हूं। आज भी बहुत सारे लोगों को ये बात अभी तक पता नहीं है। यदि आप भी ऐसे बातों में इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखिए। passport एक तरह का कानूनी दस्तावेज़ होता है जो विदेश में परिचय पत्र के रूप में काम आता है। वही सो आपको अपने देश से प्राप्त होता है। यह परिचय पत्र विदेश में अपने देश की राष्ट्रीयता को सिद्ध कर सकते हैं तथा passport विशिष्ट सरकारी विभाग द्वारा जारी किया जाता है। यदि आप भी passport बनाना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अब बात करते हैं visa की। visa एक तरह का लिखित दस्तावेज व मोहर होता है तथा visa उस देश के लिए दिया जाता है जिस देश में आप जाना व रहना चाहते हैं। visa को एक निश्चित अवधि तक मान्यता दिया जाता है। इसी निश्चित अवधि के अंदर आप निर्धारित देश में रह सकते हैं तथा visa को सरकारी दूतावास द्वारा जारी किया जाता है। आशा करते हैं कि आप सभी को अब passport और visa में अंतर क्या है मालूम हो गया होगा। यदि वीडियो आपके काम के थे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।